नमस्कार, प्राइम समाचार माँ स्वागत्छो महस्वसी निपाल रमांत रेस्टा, सुरुगरम अहिले समकाः प्रमुक्षमाचा आरबाटा श्रंद पाल्चक माँ बाडी पहिरोले पठक-ठक जना धनको शेती प्रयाम दापनी सरका देचा आशो दियन आज़ो प्रिविनस्तान माँ पहिरो जादा एक 15 जना कमरतियो, 20 जना खंदा ठेरेगे पत्ता आजो नौजना कोरोना संक्रमीत को मुरतिय। संक्रमीत को संख्या चोनन हजार नागिय। PCR परेक्षण को मुले घटायरा धिक्तम दिह हजार काईयम। योटाई अस्पताल मा कोरोना संक्रमीत र अन्य बिरामी को उपचार गराउदा जोखिम बड़िय। बिलाई मा पुर्वाधार नौबंदा 7000 संक्रमीत घरमाई काश्मान्जो महानगर का मियर्भने पांच तारे होटल माुटाई पटक पटक पार्टी को निड़ाय उल्लंगन गरेको आरुप खेपेका प्रधानमंत्री उलिमा थी स्थाई कमिटी को निड़ाय फलामको चिवर प्रचनलाई साथ लेपची निपाल पक्षदर पर्खा रो धेरको नितिमा बिद्धित प्राधिकरण का कारिया कारिया नर्देश घरसिंग्लाई पुनो नियुक्तिगर्न माग भयपनी सरकार मौन निस पक्षबन्न नौसतिक वारुप खेपदे अक्तियार प्रमुकुब पनी कारियकाल आजई सक्कियो ब्रेक्षित मुद्दाला इले रफ बिलायकर यूए विश को विवाथ अप्षर कियो द्वी पक्षबीच कुरा नमीले पछी कानूने बेकल पको खोजी हुने सम्भाल माई रह इंग्लिश प्रेमियर लीग फुट्बाल मा अहले वेस्ट ग्रॉम रह लेस्ट अप्षर की बीच को खेल जारी सवान नौ बजेटोट इन हैमले अवर तंचंग प्रत्स परदा कर लेए अबा समाचार बिस्तार मा सिंदुपाल्चक को बार्विशे नगरपाली का साथ मा पहीरो मा परी म्रिती होनी को संख्याई घार पगेको सा जिला प्रहरी कार्यले का अनूसार पहीरो मा परी अजजे बिस जना बेपता भाय का सन सनिवार राती बस्ती माधिको खटे खोला औरलीदा खसे को पहीरो मा भीम भीर खरक का दस रो नागपुजे गाउं का साथ घर पुरिये का सन जिला प्रहरी नाइब उपरिक्षक प्रकास सापकोटा का अनूसार नागपुजे र भेर खरक को पहीरो मा जियान गुमावनिमा नागपुजे का बैस्टी बर्षिया भक्ती माया स्ट्रेष्टर अंठानवी बर्षिया टाक्सी सेरपा बैर खरक का 30 बर्षिया जुनू व आट बर्षिया संदेश वेकर निवार टोलका 60 बर्षिया सरकिनी निवार 65 बर्षिया धनलाल वेकर रहे का सन। तेसे गरी मृतकमा नेवार टोल्ड नागपुजे की 60 वर्षय हीरा माया नेवार, 42 वर्षय ज्यानी माया प्रधान, 25 वर्षय कृष्ण बहादुर स्ट्रेश्ट र पास वर्षय सरसुती बेकर रहे काशन। पहिरुमा बेपता बेशना को निपाली सेना सस्त्र र जनपत प्रहरी को समयक्त टोलीले उद्दार कारिया जारी राखेको प्रहरी नाव उपरिक्षक साब कोटाली बताऊन। भाय। भीर खरका र नाक पुजे का गरी अंठाउन न परिवारलाई स्रक्षित स्थान तीर लगी कुछा। फेर खरका का तीन घाई तिलाई थप उपचार का लागे काश्पन उर्वी फर गरी कुछू। शबामुक अगनी साब कोटा आईतववार स्रक्षिया करमेश्ट घटना इस्तल्पगी र स्थाने को अबस्था र उदार कार्या का बारी माँ जानकारी लीनू भाय कुछ। पथिलो 24 खंटा मा देशपर 1049 जना मा कोरोना वाइरस संक्रमन पूष्टी भाय कुछ। आज 1143 जना निको भाय काशन। यसे बीच आज थप नव जना को कोरोना संक्रमन बाट म्रत्य भाय कुछ। सरकाले PCR परिक्षण को सुलक घथायर अतिक्तम 2000 रुप या मात्राई कायम पनी करे कुछ। सरकाले PCR जना संक्रमन पूष्टी भाय कुछ। सरकाले कोरोना भायरस लागे नलागे को थापाउन गरीने PCR परिक्षण को सुलक घथायर अतिक्तम पूष्टी भाय कुछ। ये सगी कोरोना परिक्षण को सुलक 4400 कायम गरीको मा अईले खटायर अधिक्तम 2000 रुप या कायम गरीको हो। अईतबार को नियमित प्रेस रुफिंग मा स्वास्ते मंत्रालाई का प्रभक्ता डक्टर जागे सर गौत नमले PCR परिक्षण मा अब देखी कुणे पनी लियाब ले अधिक्तम 2000 बड़ी सुलक लिनन नपाउने निड़ाय करेको जानकारी दिये। सरकार को यो निड़ाय संगे अब निजी तथा सुलक परिक्षण का लागी तो किये को लियाब हरुले 2000 बड़ी सुलक लिनन नपाउने बताये। बजार मा रियेजेंट रा अन्य सामानर को मुल्य गटे को आधार मा यो समसोधन गरिये को कोविड-19 को PCR परिछण सुलक का सबई परियोक्साला सबई बनना ले पॉब्लिक प्राइबेट सरकारी निजी सबई परियोक्साला को लागी सुलक सबई सुलक साहित अधिक तम रूप दुई हजार रुपियें तो किये कोचा। गटे को पचार का लागी बिलाईमा परिवादार तयार न गर्दा हीले समस्या भोगी रहन परेको छा। कि अस्पताल लाई कोभीड अस्पताल बनाई ये पनी प्रभावकारी बनना सकीको छेना। कोरोनार अन्य बिरामी को पचार ये उटी अस्पताल मा गर्दा थाप जोखिम सेर्जेना भावको भंदै समस्या समितिले सतर कता अपना उपने निस्कर्षा निकाले कुछा। को सिक्ष्यात था स्वास्तिय समिति अंतर गठीद कोभीड उन्नाईस को समदमा सरकारे गरेका कामकार भाही को अनुगमन गर्णा गठीद उपसमितिले कोरोनार अन्य बिमारी को उपचार ये उटी अस्पताल मा गर्दा समस्या देखेको निस्कर्षा निकाले कुछा। का बिरामिको इन्टी भावन मा उपचार हुदे आयको सुपसमिति सम्यजक एबं साम्षद जीबन राम्स्रेस्टले कोरोनार अन्य बिरामिको पचार कुने कमजोरी नभाय पनी यसले गर्दा समस्या देखेको जानकारी देखाशन। सिच्छेन अश्पताल मा धेरे बिरामि उपचार का लागे आउने गरे काले संक्रमण को संभावना रहेको उनको भनाई छा। उनले अन्य बिरामिको पचार मा खटेका स्वास्त्य कर्मी माने कोरोना देखेको ले गंबी र समिदन सिल्विशेमा स्वत्र कता अपना उनुपर ने पताये कासन। बिरामिको पचार मा देखेको समस्या का बारे मा पनी उपसमितिलाई अवगत गराएको उनको भनाई छा। आज आओनी बिरामिको अली जटिल छन, खोड़ मर्विटीटी बडी राहाए शा रा नया चालेंज अरुट हप्पी राहा शा रा अवगत कसरी बढनी, स्टाथेजी कसरी गराऊनी, प्लानिंग कसरी गरनी, रा नया समस्या लाइक कसरी जुद्नी, शरकार समा मिलेरा, यहां कसमा स्या रुकसरी गरनी, विरामिको अले कसरी बडी सुद्नी, स्टाथेजी जुद्नी, रा डे टुद्ने आम रोजन, रूटीन, नॉर्मल एक्टिवीटी अले त्यला असर न गरी गरना, कोरोना को पनी कसरी उपचार गरनी कुरामा, आमले वा काटमंडों महानगर पालिका का मियर विद्या सुन्दर शाक्य करोना वाइरस संक्रमण पछी अहिले काटमंडों को सबै भंदा महंगो आइसोलेशन माँ छन। स्वरकाली ब्यवस्ता नगरिके कारण संक्रमीत भायका साथ हजार भंदा धेरे नागरिक करमाई छन। तर तिनेई नागरिक का जन प्रतिनेदी साक्य भने फाइव स्टार होटोल को महंगो आइसोलेशन माँ बसेगा छन। तर यस विशय मा महानगर पालिकाली सुचना लुकाओने प्रयास करेको छन। प्रतिका लगाईते देशबर कोरोना संक्रमण को चपेटा चा। बंदा बंदी पसाथ पनी हरेक दिन संक्रमीत को संख्या बड़ दो चा। पच्छिला दिनमा काठमांचु जिल्लामा दैनेक तीन देखी 500 को हार हारीमा संक्रमीत थपी रहेका छन। तर काठमांचु महानगर पाली काले संक्रमीत लए उपचार को ब्यावस्ता करना सक्येको छन। अहिले 7337 जना संक्रमीत घरमाई शन। ती मद्य अधिकांग सा काठमांचु का रहेका छन। यस बाटके बुजन सक्किन चपने महानगर ले कोरोना को जोखिमलाई मध्यान चर करदे पूर्वत तयारी करना सक्येन। बिडमबनानाई भन्नुपर्श महानगर के मेर विद्यासुन्दर साक्य एति बेला कोरोना संक्रमाण भाए रहेको महानगर का प्रमुख भने महांगो पैसा खर्च गरेर सोल्टी होटल मां पसे काहुन। मेर साक्य ले अहिले स्रिमती र छोरालाई पनी तेही होटल मा राखे का शन। तर आफोर परिवार कहां छु भन्ने कुरा मेर साक्य ले सार्भशनी करे का शन। होटल सोल्टीले भने मेर साक्य का बारेमा बेक्तिकत कुरा भईकाले जानकारी दिन न मिलने बतायको छ। वेनन आपनी करनालोम नियुको अँछल ही जिशतना अंधामर्ट अंघया जिशतना विजानसे में जए टीगा जाए विग्वाहित, जो अवे हो काचमाज महानगरपालिका का प्रबक्ता इसरमा डंगोल ले पनी मेर साख्य बारे आफले कुने सुचना र जानकारी नव भाएको बताये बदाउप अंद्र गते कोरोना संक्रमन पुस्टी भाएपची घरमाई आइसलेशन मा बसने बताये का मेर साख्य कही दिन घरमा बसेर परिवार साइत तारे होटल मा सरेका होन सुल्टी होटल स्रोत का अनुसार मेर साख्य को परिवार ले लियेको तीन ओटा कोठारा चिकित सकिया अन्य सुबिदा साइत दैनिक करिप 200,000 रुपया सुल्क लागने करी बसे काशन येस बिशय मा मेर साख्य संग बुजन खुजदा उहाको मोबायल कहीले सुईचप तक कहीले फोन ने उड़ देन मेर साख्य र उनका परिवार महंग सुल्क लागने होटल आइसोलेशन मा बसे को पैसा कसले बेहोर्च भनने प्रस्न उपजिये को चा प्राइम टाइम्स टेलिवीजन को लागी सुरिजनाकार की को रिपोट पचलो समया मापदंड बिपरीत को हाथ मा लगावने ठूलो परिमाड को सेनेटाइजर बिभिन कमपनी ले उत्पादन गरी बिक्री बितेरन गरी रहे काशन जसको प्रतक्ष्य मारमा आम नागरिक पटे करी काशन विभिन्ना उष्षद ही पसल हरुका बिक्रिता हरुले समयत तेही मापदंड बिपरीत को सेनेटाइजर रामर हो भन्दे बिक्री बितेरन गर्दी आये काशन सेनेटाइजर बिक्री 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 काशन प्रशाद बजगाई भने अवसोती ब्याबस्तापन विभाग मा जाज कराए रल्याएक सेनेटाइजर मात्र बिक्री करने करेको बताऊशन। अधिकांग से अवसोती बिक्रेताले सेनेटाइजर को गुड़स्तर बारे जानकारी ने नली बिक्री बितरन गरदे आयका छन। अपभुग ताहरू भने मा फदनेटा अनुसार का गुड़स्तर बारे अवसोती बिक्रेता हरू चनाखा होन। पाने पताऊशन। सेनेटाइजर बनी चाहिए अब बिपरित सेनेटाइजर उतपादन गरने काचमांजुका चार र भक्तपुर का एक गरी पांचुटा उध्योक लाई अशोदी व्यवस्ताफन विभागले कारभाही गरे को थियो माफदन्ट बिपरित बिशाक्त मिथानुल हाले र सेनेटाइजर उतपादन गरे पशी ती उत्योक लाई छेतिपूर्दी सहित को जरिवाना र बंद गने तयारे करिये को सो क्या मेरामा दिपु सहाकु साथ मा रितास मा मुख्या काचमांजुका शुक्रबार निदन भयका प्राइम टाइप सेलिवीजन का द्रेश्य संपादक अनेल गौतम को आजव अंत्यस्टी गरिये को साथ अनत्यस्टी मा प्राइम टाइप सेलिवीजन का द्यक्षर विशी धमला लगायत संपुन कर्मचारी गौतम का परिवार नेपाल चलचित्र प्राविदिक्षं का पदादिकारी तथा चलचित्र कर्मिहर को बाकलो पस्तेजर्वाय को थियो गौतम का को सुक्रबार साजर कार्शमान टौको कोटिक्ष्वर मां एक ट्रिपरली ठोकर दिदा म्रत्यभाय को हो गौतम को पार्थिव शरीर मां उनका चुराले द्वागबत्ती दियेगा हूं समाचार को सिल्चिला जारी सा हमी विस्त्राम पच्छी आओं छों विस्त्राम पच्छी स्वागत्छा वबाकी समाचार नेकपामा बारंबार नेतात था कारिय करताले गुठावने प्रश्ण हो प्रधानमंत्री केपयोली एकलोटी धंगले अगी बड़ी पार्थिको निड़य विपरिद राश्नुतिक निवक्ति देखी अन्य नेताहरुलाई बाइपास गरे तर शुक्रबार स्थाई कमिटी बईटक बाटा पारिद भयको निड़य अले पाठीको निड़य अनुसारे शरकार चलनली भनिएको छा पटक पटक सहमती गरे रा उल्लंगन गर्दैया आयका प्रधानमंत्री ओलिले स्थाई कमिटी बईटक का निड़य कारिये नुसारे गरलाँत प्रधानमंत्री ओलिले नेतारलाई गरेको ब्यवास्ता राजनितेक निवक्ती रा पाठी निर्ने विपरीच चलेको आरोप नहीं हो गतम मंग्सिर्मा भयको अदच्चे दोए ओलि रा दाहाल पिस भयको सावमाती पनी ओलिले नहीं तोडेको आरोप लागेको थियो दाहाल मादव कुमार नेपाल जनलात खनाल रा बामदेब गउतम को योटा गूट नहीं बने रा प्रधानमंत्री ओलि का विरुद्ध जण्रै पाज मैना मर्चा बंदी गरे अन्ते तीर गउतम ओलिलाई साथ दिन पुगेपची ओलि रा दाहाल ले बनायको कारे दल्ले सामती को खाका तयार पारिव तेई खाका का आधार मा ओलि दाहाल ले आपनो आपनो भुमी का प्रस्ट पार देई पर्तिबेदन पनी तयार पारि इस्ताई कमिटी बयचाग मा पेस भय को प्रस्टाब मा बिमती राखे पनी अन्ताता नेपाल इस्ताई कमिटी बयचाग मा जुगनू परे कुछ जनाई किसी मिले कारे वियाजन हुन पर्छा, अब कमिटी का बयचाग मा नियामिर वसनू पर्छा, कमिटी मै व्यापक छल्पल गरनू पर्छा, कमिशकम सचिबाल लेको नीनेको आधार मा शरकार का महत्तु पुण नीनेहरू करने त्यो परिपायटे आमी इस्ताफित गर ओली दाहाल रा गौतम नहीं मिले पची केई सुजाब दिदै निर्ने पारिद भायपनी नेता नेपाल वने पर्ख रा एरको रना नितीमा छन। इस्ताई कमिटे वैठागले पारिद गर्यका निर्ने मा मंत्री परिशत पुनर गठन देखे मुख्य मंत्री को हेर फिर सम्मा छो। एक बेक्ती एक पत को रना नितीमा रायका नेपाल पच्चिये नितारू अईले ओली दाहाल को भाग बंडाला नाई मानी रहे काचन। इस्ताई कमिटे वैठागमा जनायको पर्ती बद्दादामा वोली दाहाल ले पती कारिमने गर्चन। केशले नई पाती बेत्रको विवात कती समय मत्तर हुँँचा त्यो समय ले ने बताऊनी चा। चौदो महाधिवेशन को कारिय ताली का स्वार्बजने गरी सकेको कॉंग्रेश को समस्थापन पक्षेले एक पची औरको विवादेद नर्णै गरेरा महाधिवेशन चलने नियत राखे को आरुप खेपी रहे कोछा। आगा मी फाकुन साथ कते देखी दोस कते समकाटमणमा आये जनागरीने भनियेको महाधिवेशन कॉंग्रेश फित्र का गुट उप गुट काई कारण अन्योल ग्रस्त बंताई गया कोछा। कोरुणा महामारीको बहाना देखाए रा महाधिवेशन अन्योल पारने दाव माहाल को नेत्रत्तो लागी परेको आरुप कॉंग्रिस्फित्र लागी रहेको छा। तरा कॉंग्रिस को 14 महादिवेशन को तयारी का लागी कॉंग्रिस मा कुने दोर्धूब देखी दैना बरुप पार्टी सवापती उनका लागी दिन दिने आकांग्षियरू थपिने र बढ़ने क्रम भने जारी ने छब यसले पनी नेती भन्दा पनी नेत्रेत्तो को लड़ाय मा कॉंग्रिस लागे को स्पस्टा हुन्छा तरा कॉंग्रिस केंदरी यसा दस्य संद्रा भन्डारी भने महादिवेशन बाटा कोही पची हटन नमिलने बताओ दै तो किये के मिती फागोंच 7 गते देखी 10 गते माई महादिवेशन अभाय पनी तेसके आसपास मा महादिवेशन हुने मा आफू विश्वस्तर है को बताओ शन प्रजातांत्रिक शक्ती भाय पनी प्रमुक प्रति पक्षिमा खुमची रहेको नेपाली कॉंग्रिस का लागे सत्तारोड दल नेक पाले 24-25 गते देखी 24-30 गते सम्मा काठमांडों मा महादिवेशन चंपन्न गर्ने नणै गरे संगय थप नैतिक संकट उपजे को छब पार्टी भित्रै गुट उपगुट को सिकार भई रहेको जिल्ला गाउं तथा वड़ा कमिटी मा अजई सदस्यता नविकरण गर्न नो सकी रहेको अवस्तामा कॉंग्रिस ले महादिवेशन गर्ने हो भने समय मैं महादिवेशन को तैयारी मा जूटनै पर्षब नकी सदै टीके प्रविर्दी हावी भई र संकट ग्रस्त बंदे गयको पाटिलाई जन संकट तीर धकिलनु भन्दा पनी महादिवेशन गरी नया नत्रेत्तो चैन गर्नु नै कॉंग्रिस का लागे सबे भन्दा उत्तम विकल्प हो निपाल बिद्धुत प्राधीकरणका कार्यकारे निर्देशक कुल्मान गिसींको चार बर्षे कार्यकलाजख सकिय कोछ 2013-2019 मा कार्यकारी निर्देशक नियुक्ति भयका कुल्माले देसलाई लोडश्रडेंग मुक्त बनाएर समय कुन जर्मा शफल ब्यक्ति बनेगा सन। अहिली जनेस्तरबाट कुल्मान लाई पुन नियुक्ति गर्नुपने अवाज उठी रहेकुछ तरा सरकारले निड़ाएक नस्चकेकु सहीने। शकीने प्रावधान रहेको भन्दे उनलाई पुन नियुक्ति गर्न नमीले तरका कुल्मान का बिरोधी हरुले गरेको भुझियेकुछ मंत्रालाईका स्चेव दिनेस घिमिरीले घीसिंग पुन नियुक्ती हुने हो भने कार्यविदी अनुसार प्रक्रियामा सामेल हुने तर्क गरे कासान। अरकोतिरा यदी घिसिंग लाई निरंतर्ता दिने हो भने मंत्री परिशदले पहिला उक्त कार्यविदी सम्षोधन वा खारेजगर्णु पर्ने भन्दे मंत्रालाइका केही कर्मचारिहरू लागी परेकासन। येउटा वेक्तिलाई पुन नियुक्ति गर्ना कार्यविदीने सम्षोधन वा खारेजगर्णे कुराले फेरी गलत नजीर बसने वन्दे नया वेक्तिलाई लियाउन उपर्ने मा जुरूड कति पहले दिदे आयकासन। येदेबी घिसिंगलाई निरंतरता दिन उर्जा मंत्री पुन सकरात्मक रहेकोर नेक पाका पाठिय देक्ष्य दोय केपी सर्मा उलीर पुस्त्व कमल दाहाल बिस्पनी कुराकानी भई सकेको जनाईएकुषा। प्राधीकरणको कार्यकारे निर्देशक् नियूगतिका लागे चाले छनोट समीती गठन गरने तयारी मा मंत्रालाईय लागी परेकोषा। तरो मंत्रालाईले अंतिम समयमा आये र कार्यविदीमा समस्या अउल्याई बाट घिसिंगले निरंतरता पाउने कुरामा अन्युलता स्रीजना भाय कुछ मुलुकमा लोडशडिंग अंत्य गर्ना भुमेका खेलेका घिसिंग प्रती धेरैको सहान भुतीर समर्थन रहेकुछ कार्यकारी निर्देश्ट घिसिंग को चार वर्षे कार्यकाल आयते वार्धिकी सक्की कुछ कारेकाल सकीदा सम्म पनी अब कसलाई ल्याउने भन्निमा सरकाले निड़ाय गना सकेगु छैना गिसिंग ले अठार घंटा समको लोडशरिंग हटायर प्राधीकरण लाईनी 24 अर्व संचीत नोक्सानी बाट 5 अर्व को संचीत नाफामा लगे कुभन्दे उनलाईनी दोहर्याउन बिभिन्ना स्चेत्र बाट माग भई रेकुष 2011 साल मा सातों तहको इंजिनियरिंग बाट निपाल बिद्धुत प्राधीकरण मा प्रभेश करेका घिसिंग 2013 भद उनंतिश कते प्राधीकरण को कार्यकारे नर्देश कारुप मा निवक्त भई का थि चिली में जलबिद्धुत कमपनी बाट प्राधीकरण को क्यंद्रिय कार्यले मा तानीर जिम्मिवारी बिहीन बनाये का उनी खुल्ला प्रतिश्परधा मार्फद प्राधीकरण को नेत्रित माये का थि ततकालिन प्रधानमंत्री पिस्प कमल दाहाल रा ततकालिन उर्जामंत्री जनार्दन सर्माली उनको निवक्ती करेका थि प्राइम टाइम्स टेलेविजन का लागी रोशन कारकी को रिपोट ततकालीन यमाले अद्दक्ष्य केपिसर मा ओली संगा रामरी संबन्ध भायका अक्तियार प्रमुग बनने माउका मिली को हो ओलीले द्यार अकतर चईत उन्नाइस काते घिमिरलाई अक्तियार को आयुक्त मा नियुक्त बरे गा थी 2015 साल भदो बिश कते सम्मेदानिक परिशत को वैठकले घिमिरेलाई प्रमुक आयुक्त का लागी सिफारिस करे को थियो एसागी 29 माग 2004 देखेने उनी आयुक को कारे बहाग प्रमुक वैशके का थि परिशत को सिभारिस पची समसद्य असुनवाई समिती माँ चलफल भईर घिमिरेको नाम अनुमोधन भईको थियो रा 2005 असुच चार गते उनी परमुक आयुक्त नियुक्त भईका थि नियुक्त भईपसी घिमिरेले बिजीर पद्धती भीतर रहेर काम गर्नी परतिवादता बेक्त गरेका थि बिगत का कमी कमजरी बात पार्ट सिग्दे भ्रष्टचार जो कोहिली गरे पनी साना ठुला भणेर नाचान ने समेद बतायका थि तर आफनु कारिकाल मा घिमिरेले राजिन्तिक आगरहर पुर्वागरह का आधार्मा कामगरी को आरुप लागे कुसा यद्देपी उनको कारिकल मा केई उधारनिय कामपनी होय कासन प्रमुक आयुक्त घिमिरेले पुर्वा आयुक्त राजिनारान पाठक बिरुद ब्रष्टचार मुद्दा चलाये पर्याप्त प्रमाड को अभाब किबल विडियो फुटेज का भर्मा समेथ मुद्दा दाय माति पनी ब्रष्टचार मुद्दा चलाये शुरिनात उपाध्याये पसी सविएंदा बड़ी राजिनतिक पात्रहोर माती ब्रष्टचार मुद्दा दायर करनी अक्तियार को नेथरीतो करता को किर्थिमान घिमिरेले राहके कासन इकेई उधारन का बिजपनी सकेना, सत्ता जोडेका एती समोको स्वार्थ, दरबार मारको जग्गा, सेकुरेटी प्रेंटिंग प्रेस रा बांसकोटा अडियो टेप, तेलिकम को फोर्जी परकरनन, फ्रेल को ठेका लगायत का मुद्धामा पनी घिमिरेली प्रभापकारी कदम चालना सकेना, घिमिरे सई सम्भू चहुधरी का आफंताले दोसिलाई कडाकार भाही गरनुपनी मा गर्दे, राष्ट पतिलाई ग्यापन पत्र बुझा आयका छन। दोसिलाई कानुन अनसार कारभाई होनु परने, मृतक का तिन बाल बाले का, रहेको बंदे बाल बाले का को जिमा राष्ट ले लिनु परने, उनली बताएका छन। उनिहарु लाई हत्या गरे को राष्ट ले जा वने, उनिहरु लाई कडा बंदा कडा कड़ा वाई होन।ाथ नियरु परने, निपाल को कानुन अनसार। अंदोलन गर्ने मृत का फंत हरुले चिये ताउनी दिये का सन। बिश्राम अगी प्रमुक्समा जार। योटाई अस्पताल मा कोरुणा संक्रमीत्र अन्य बिरामी को पचार गराउदा जोखिम बड़ियो बिलाई मा पुर्वाधार नवंदा साथ जार संक्रमीत खर्माई। काथमटो महानगर का मेर्भने पाच सतारे होटल मां। पटक पटक पार्टी को निड़ाय उलंगन गरेको आरुप खेपे का प्रधान मंत्री उली माथे इस्ताई कमिटी को निड़ाय फलांको चिवराग् पचंडलाई साथ लिये पचे नेपाल पक्षदर पर्खर हेरपो नितीमा। विद्यत प्राधी करण का कार्यकारी नर्देश घेसिंगलाई पुन नियुक्ति गर्ना माग भयपनी सरकार मौं मेश पक्षबनन नौसक के क्वारप खेपते अप्टी आर प्रुम्पक पनी कार्यकाल आजई सरकिये। ब्रेक्जीट मुद्दालाई लिए र बिलायत्र ईयू बिश को विवा थपचर कियो। दुई पक्षबीज कुरा नौ मिले पची कानुनी बिकल्पको खोजी होनी संभावना। रा इंगलेश प्रेमियर लीग फुटब्वाल मा अहिले वेस्ट प्रुम्प्र लेश्ट शीडिवीज को खेल जारी सबाद नौ बजेए ठोटन हम्दे एवर्टन चंग प्रदिश परदाख कर दाई। विश्राम पचिपुना स्वागत छ अब आर्थिक समाचार। प्रतिनिदी सवा अंतरगत को ध्योग तथा वार्णिज रश्रम तथा पुभोगत आहित समितिले विदेश मा अलपत्र परेका नेपाली लाई अबको एक महिना फित्राउ धार गर्नो निर्देशंदिये कुछा। शिम्ब दर्वार मा इतबार पसिको समिति वैठगले अलपत्र अवस्थामा रहेका स्ट्रमिक लाई कम्तिमा एक महिना फित्राउ धार कारिय संपन्न गर्ने ब्यवस्थित कारिय योजना निर्मान गरी हाल अलपत्र अवस्थामा परिका नेपाली हरुलाई ल्याउनी कारिय ततकाल सुरु गर्न स्रम रोजगार तथा सामाजिक सुरक्षय मंत्रालाय यो र परराश्ट्र मंत्रालाय योलाई नर्देशंदिये को हो। त्यस्ते विदेश मा अप्ठ्यारों मा परिका नेपाली लाई स्वदेश फरकाउन सरकारले प्रवाफकारी काम नोगरीकु भंदै समितिले सरकारकु धियाना कर्शन गराएकुछ बयटकले नेपालीको धारका लागी आवशेक उडान व्यवस्तापन गर्न एयर्लाइन संग बिलाई मा समुनोय गर्न पनी समितिले संस्कृति पर्डेन तथा नागरेकु द्यान मंत्रा लाईया लाई पनी समितिले नर्देशन दियेगुछ बयटकमा श्रम रोजगार तथा सामाजिक सुरक्षा मंत्री रामेशुर रायय यादवले अप्ठ्यारों मा परेका नेपालीको रूलाई प्राथ मिक्ता का अधार्मा नेपाल ल्याईय को बता नुभाई विदेशमा कामबाट निकालिये का रोखर्च पनी नभय का हरूलाई दुतावास को समन्योय मा सोदेश ल्याउने कारियो गरीने उहाले बता नुभाई समेती सदस्य अरुले भने कोरोना महामारी का कारण सरकारी प्रभावकारी रुपमा कामगर्ण नौशके को बता आयका थिये बईठक मा पर राश्ट्रा मंत्राल यका सोहसचे भरेश चंद्रगे मेरेले विदेश माल पत्रको संख्यामा आउजेपनी 68,000 भन्ता बड़ी रहेको बता नुभाई चार महीना लगडाउन तेस्पची आंग्सरी खुला फेरी नीशिधाग्या कुरोना को जोखिम का करण अपनाएका इउपायले सबै चित्रसंकर्टमा परेकुषा बेसेश करी अर्थ तंत्रसंका जुडेका स्षित्रहरु धरार्शाई बनेका शन येती विला बेविन संक्सोस्ताले उद्ध्यक बैवसायत था अब्यापार खुला गनक लागे हार गुहार गरी रहेगा शन संक्रमन को त्रास सबई माँ छ संक्रमन नफईयोस भनेर चा मैना देखी सरकार ले करेको प्रतिबंद सबबईले पालना गरे तर अबभने इस्तो अबस्तार रहे अधी कांग्सो छेत्र सदै कालागी बंद नहोला भन्न सकी दैना जसका कारण बिविन संक्स्ताले सरकार लगायत बिविन बेक्ती समक्ष्य बिकल्प खोजन दबाब दिन थाली का छन साइबीस नेपाल राष्ट्य बेवसाई महासंगले आबसेक सुरक्ष्या सतर कता अपनाई उद्योग ब्यपार बेवसाई निर्भाद रूप मा संचालन गरना पाउन कालागी पहल गरी दिन माग गर दै नेपाली कांग्रिस का सवाब पती सेर्भादूर देवबालाई ग्यापन पत्र बुजा आएको छ लामसमय बंदा बंदी भई पनी निजी छेत्र का लागी सरकारले ठोस रहाद योजना हरू नले आएको र उद्योक ब्यपार ब्यबसाई संचालन गरना कठीनाई भईको बंदी महासंगले आईतबार देवबानी मास बुडा निलकंट अपोगी ग्यापन पत्र बुजा आएको हो। बिशेज छूट हुनु परने सो अबदी को व्यापार ब्यबसाई तथा अउदोगीक छेत्र को घडभारा मा सरकारी इस्तरवाट उचित रहात को ब्यबस्तापन हुनु परने साथे भारादर बैग्यानिक हुनु परने मासिक भ्याट तथा अन्यकर तिरनेस समय अबदी थब करी बिलंब सुलकत था जरिबाना छुट हुनु परने लगायत का अफुहरुको माग रहेको अदक्षे कटुआले जानकारी दिनु भायु वर भाडा बैंक को ब्याजदर आमिला तिरनमला अतेंता गार वायको छा तेसकारले एसको पनी सरकार को तर्फवाटा चाहि एसलाई पुराई मिना गरुनु पर सा बनेर आमिले बनेकाशु अरको बनेको उद्योगर ब्यबसाई संचालन गरना का लागी जन अब जन जन ब यहां रिन पाउन इस्तिती छाहिना बैंक करुमा अते दिक तरल ता वहिरायको ब्यालामा आमिले बिना दितो रिन अरुपल अब दाउनु पर सा उद्योग बचाउनु पर सा बनेर बनेकाशु उनिहरुले उद्योग र ब्यबसाई बचाउन का लागी बिना धितो पांस प्रतिसत बैस दर्मा रिड को ब्यवस्ता गर्नु पने समेत माग अगी सारे का छनु ग्यापन पद्र बुच्दै द्योबाले उद्योगी ब्यबसाई हरुका जायज माग हरु सरकारले पुरा गर्ने परने बताउनु दै एसका लागी आफुले पनी प्रधान मंत्री संग कुरा गर्ने आश्वासंदिनु भायको महासंका अध्यक्सिय कट्वाले बताउनु भायो पकेपनी अब उद्योग ब्यापार ब्यवसाईलाई चलायमान नबनावने हो भने जनता देखी सरकार्सम आर्थिक संकत्मा परने निस्चित छ तसर्थ बिकल पकोजन धिला गर्न सम्षत को उद्योग तथा वानिज्य रश्रम तथा उपफोगताहित समिती अंतरगत को नेट्वर्किंग ब्यवसाय अध्यन उपसमिती ले प्रचलित अईनमा ततकाल सम्षोधन गर्न शिफारिस करेगो छा समधर्रार मा अईतबार बसेको शमिती बैठक मा उपसमिती संयो जक्सोम प्रशाद पांडेले यस्तो ब्यवसाय असंचारन गर्न दिने विशाय मा प्रदेश रज्तानिय सरकार को भूमिका की हुने ठगी मुद्धा मा कुन-कुन अईन आकर्षित हुने जस्ता विशायला बेगर मुलुकी अपराद चाहिता अईन को परिशेद्ध 21 अनुसार ठगी समन्धिक सूर मा मुद्धा चलाउन पाउने गरी अईन समसोधन होनुपर ने उपसमिती को अध्यन प्रतिवेदन मा उल्लेक छा कमपनी को प्रवंद पत्र तथा नियमा वली मा पिरामेड व्यवसाय संचालन गर्न सकने कुने प्रावधान रहे को पायत यसलाई ततकाल समसोधन गर्न स्टिफारिस करिये को छा बस्तुको प्रत्यक्से बिगरी गर्ने कमपनी को नियुनतम चुकता पुजी तिन करोड प्रियाउन रहाल इजाजत ली रहेगा कमपनी लाई समित छा महिना भीतर स्वही बोमजिम को पुजी व्रतिगर्न लगाउने सिफारिस करिये को छा संयोजक पांडेले उपसमितेले बिविना अठार वटा सुजाव सिफारिस करिको र अरू विशाय शमितीमा चल्फल गर्ने बतानू है उपसमितीले स्वदेश माई सहज उत्पादन हुने बस्तोरू समित विदेश भाजा आयात गरी विक्री वेतरन हुना अशकने भांदे यसमा कडाय का साथ अनुगमन गर्नू परने पतानू भाई सरकाली प्रत्यक्षे विक्री का नामा नेट्वर्किंग नाई इजाज दिये पसी उद्योग वानिजय तथा उद्योग तथा वानिजय रश्रम तथा उपभोगता हिद समितीले साम्षत सुम्प्रशाद पांडे को सहय जकत्तमा पाथ सदशिय उपसमिती गठन करेको थि उपसमिती ने पुण समितीमा प्रतिविधन पनी बुजाएको छाँ अब अंतराश्ट्रिय समाचार ब्रेक्जीट मुद्धालाईड एर विलात्र इव बेस्क विवाद सरकिये कुछ आंतरिक बजार विधेक लाई दुई पक्ष बेस्क विवादले कानूनी बिकल्प सम्म निम्तने संभावना बड़े कुछ बिलात्री प्रधानमंत्री बुरिस जोन्सनले सत्तारुड कंजर्वेटिव का साम्षद हरो लाई सम्मोधन गर्दे ब्रेटियन युरोपेली संभाट बाहरी ने सम्झेवता आंतरिक बजार विधेक मा समर्थन गर्न आगर्वा गर्वा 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 रहेका बिवादाश्पद बुदा नह टायमा उबिरुद्द कानूनी कारवाही गर्वाई गने स्चेतावने दियेकुछ गत बुदबार प्रकाश्पद विधेकले संद हजार बिसको डिसेंबर मा ब्रेक्जिट को संक्रमण कालिन समय सकी पची बिलायत का च्छा राज्जी अब्वीज बिना अबरुद व्यापार को मार्ग प्रसस्त गर्नी छा विश्वर फईलियेक कोरोणा वाईरस का कारण हीले समय करीब 9,26,000 व्यक्ति को मनत्य भायको छा 2,99,82,000 वंदा धेरै संक्रमित मद्दे 2,88,000 वंदा पड़ी व्यक्ति मने संक्रमण मुक्त भायका छन उपजार रथ 32,04,000 मद्दे करीब 61,000 को अबस्ता भने चिनता जनक छा अथिले समस सब भन्दा धेरैं अमेरिका का नागरिक संक्रमित भायका छन भने मुक्ति बणी पनी तेहाँ धेरैं छो अमेरिका माा 36, dans le construction is 68,000 वंदा टेरैं संक्रमित भायका छन ब्राजियल मा 23,04,000 जना देरैं फ्यक्ति भायका छन भारत में 47,65,000 भंदा धेरे संक्रमित भाय का सनु भनी 38,007 भंदा धेरे को म्रत्य भाय को साु रूष्मा संक्रमित को संख्या 10,63,000 पुगे को सा भनी 18,005 से पड़ी को म्रत्य भाय को साु इंग्लिस प्रिमेर लेक फुटबल मा केही वेर पसी टोटन हेमले एवर्टन संगा प्रतिश परदा गर दाईशा। सिजन को पहिलु खेल मा टोटन हेमले एवर्टन संगा खेल न लागे को हुँ। टोटनहेमलिक को मैदान मा हुने खेल मा निपाली समय अनुसार राथी नौपंद्र माज शुरु हुने सा, घरिलू मैदान मा टोटनहेम सुखद शुरुआत करने लक्षशाईद मैदान उत्रने सा, ए भर्टन पनी जित निकाल दे सिजन को सुखद शुरुआत करना चाहां स अहीले वेस्ट ब्रूम्रा ली सेस्टूर सिटी बिज खेल भईरेकुछा, खेल निपाली समय अनुसार 6.42 पजी सुरुभायक हो यो संगे हमी समाचार को अंतियमा इपगे काचाऊं, जानदा जानदा इप्रमक समाचार पुना एक पचक सोद्वपाल्चक मा बाड़ी पहिरोले पठक पठक जनधन को श्यते हुदा पनी सरकार ले चास्टो दियन, आज बिविनेस्तान मा पहिरो जादा 11 जना को मुम्रेतियू, 20 जना फंदा धिरै देपत्ता आज नौजना कोरोना संक्रमीत को मुम्रेतियू, संक्रमीत को संक्या 46,000 नागियो, PCR परेक्षण को मुल्य घटाएर अधिक्तम 2,000 कायम योटाई अस्पताल मा कोरोना संक्रमीत्र अन्य बिरामीको उपचार गराउदा जोखिम बड़े, पेलाई मा पुर्वाधार 9,000 संक्रमीत खर्माई, काचमंडो महानगर का मियर भने, 5 तारे होटल मा पटक पटक पार्टी को निड़ायो लंगन गरेको आरुप खेपे का प्रधान मंत्रियोली मा थी स्थाई कमिटी को निड़ायो फलामको चिवरा, तो चंडलाई साथ लिए पचे नेपाल पक्षधर पर्खर हेरा को निपिमा विद्यत प्राधिकरण का कारियकारी नर्देश घेसिंग लाई पुन नियुक्तिगर्ण माग भय पनी, सरकार मौन निस्पक्षय बन्न नसके कार्व खिर्तेयो फ्यार प्रमुक्क पनी कारियकाल आजई सक्कियो ब्रेक्जित मुद्दालाईली एर बिलात्र ईयु बेजक विवा थप्चर कियो दोई पक्षबिच कोरा नो मिले पची कानुनी बिकल्पक खोजी हुने सम्भावना रोई इंग्लिश प्रीमियर लीग फुटबाल मा आईले वेस्ट ब्रूम रिलेस्ट सिटी बीच को खियर जारी सवा नो बजे विव टोटन हमले एवर्टन संग प्रतिश परधा कर दे अरय प्रतिश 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 बीच्तिश।